Hey guys, welcome back to biologylearning. तो आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे thyroid gland और parathyroid glands के बारे में। तो thyroid gland और parathyroid gland होता क्या है, कहाँ पाया जाता है, कैसे फंक्शन करता है, तो ये सब हम इस आज की इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और ऐसी वीडियोस देखने के लिए। और जिनको इसके ये मैं क्लास इलेवेंथ का पढ़ा रही हूँ, जिसको भी इसके आगे देखनी है वो इसके पहले की वीडियो एक और मैं पढ़ा चुकी हूँ, वो आप देख के ये देख सकते हैं अगर सीक्वेंस वाइज पढ़ना है तो। तो thyroid gland क्या है? एक तरीके का ग्लैंड, हमें मालूम है कि बॉडीज में जो है वो अलग-अलग तरीके के ग्लैंड पाए जाते हैं। तो ये एक तरीके का ग्लैंड है जिसमें दो लोब्स होते हैं। कितने होते हैं? दो लोब्स होते हैं, जो कि हमारे ट्रैकिया जो है, हमारा ट्रैकिया हम सभी जानते हैं क्या होता है, माउथ के पार्ट, ये वाला पार्ट जो है जैसे माउथ का है तो यहाँ वाला पार्ट जो है ये ट्रैकिया कहलाता है। तो यहाँ पर पाया जाता है, इस ट्रैकिया के आस पास आसपास पाया जाता है, ठीक है, इसको बोलते हैं हम thyroid gland. यहाँ पर ऐसा ग्लैंड जो यहाँ पर पाया जाता है ट्रैकिया में, उसको हम thyroid glands बोलते हैं। इसके ये जो है इसके दो लोब्स होते हैं, दो लोब्स होते हैं और ये आपस में इंटरकनेक्ट होते हैं। किससे? एक थिन फ्लैप से, जो कि कनेक्टिव टिश्यू है जिसका नाम है इस्थेमस, इससे कनेक्ट होता है। और ये जो thyroid gland है वो किससे मिलके बने हुए हैं? फॉलिकल से और स्ट्रोमल टिश्यू से बने होते हैं। ये फॉलिकल जो है thyroid gland किससे बने हैं? फॉलिकल से और स्ट्रोमल टिश्यू से। एक तरीके का टिश्यू है स्ट्रोमल और फॉलिकल्स, इनसे मिलके बने होते हैं। और thyroid के फॉलिकल्स जो है फॉलिकुलर, अब टिश्यू है तो वो किस, किसी ना किसी टाइप के सेल से तो बना ही होगा। तो जो फॉलिकल वाला है, ये वाला है, ये जो है वो फॉलिकुलर सेल से मिलके बने हैं जो कि एक कैविटी में इंक्लोज्ड होते हैं। अब ये फॉलिकल सेल्स जो हैं वो दो तरीके के हार्मोन रिलीज कर, सिंथेसिस करते हैं, रिलीज नहीं। ये फॉलिकुलर सेल्स जो हैं वो दो तरीके के hormones बनाते हैं। पहला है टेट्राआइडोथायरोनिन, पहला है टेट्राआइडोथायरोनिन या हम बोले thyroxine. Thyroxine को हम टी फोर बोलते हैं। और दूसरा हार्मोन क्या बनाते, सिंथेसिस करते हैं, ट्राईआइडोथायरोनिन। ट्राईआइडोथायरोनिन को हम टी थ्री बोलते हैं। अब ये करने के लिए अब ये आयोडीन, अब जो हमने parathyroid पढ़ लिया, हम सुन- आ, ये है कि आयोडीन इसमें बहुत मेन रोल प्ले कर, मेन नहीं मतलब बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आयोडीन जो है हमारे नॉ बहुत जरूरी है अगर हमें नॉर्मल सिंथेसिस करवाना है हार्मोन का, thyroid से, thyroid हार्मोन का अगर हमें नॉर्मल सिंथेसिस करवाना है तो उसके लिए जो है वो आयोडीन बहुत ज्यादा जरूरी है। आयोडीन की ज्यादा होने से भी दिक्कत है और कम होने के दिक्कत उससे भी दिक्कत है। तो अब हम ये आगे पढ़ेंगे कि इनसे कम होने से क्या होता है और ज्यादा होने से क्या होता है। एक तरीके का जो thyroid हार्मोन ये सिक्रीट करता है एक प्रोटीन हार्मोन जिसका नाम है थायरोकैल्सिटोनिन। थायरोकैल्सिटोनिन जिसको हम टीसीटी भी बोलते हैं। ये क्या करता है, हमारे ब्लड कैल्शियम लेवल्स को रेगुलेट करता है। ठीक है, अब मैंने बताया आयोडीन बहुत ज़रूरी है, तो आयोडीन की मात्रा में कभी-कभी हो सकता है किसी ना किसी वजह से कमी आ जा रही है, किसी कभी-कभी ज़्यादा हो जा रहा है। तो अगर हाइपोथायरॉयडिज्म क्या है, हाइपोथायरॉयडिज्म क्या है, जब हमारा हाइपो मतलब डेफिशिएंसी, ये चीज याद रखो, हाइपो मतलब डेफिशिएंसी, जब आयोडीन की डेफिशिएंसी हो जाएगी हमारे फूड में या किसी भी तरीके से डेफिशिएंसी हो गई तो वो हाइपोथायरॉयडिज्म कहलाता है। इसमें क्या होता है कि thyroid gland जो है वो इन उसका जो साइज है वो बढ़ जाता है, इनलार्जमेंट हो जाता है thyroid gland का, जिसको हम बोलते हैं गोइटर। अब प्रेगनेंसी, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के टाइम अगर हाइपोथायरॉयड थायरॉयडिज्म हो जाए तो जो डेवलपिंग बेबी है वो डिफेक्टिव होता है। उसमें क्या होगा, उस मैं जो भी बेबी है उसमें डिफेक्टिव डेवलपमेंट होगा, मेंटल रिटार्डेशन हो सकता है उसका, उसका लो इंटेलिजेंस जो है वो लो हो, एबनॉर्मल स्किन हो, डीफ हो, ये सारी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। अगर एक अडल्ट वुमेन को हाइपोथायरॉयडिज्म है तो उसकी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल जो होती है वो इरेगुलर हो जाती है। अब ये तो हमने पढ़ लिया अगर कमी हो रही है। अब हम ये देखें कि अगर आयोडीन की क्वांटिटी जो है वो ज्यादा हो जाए तो उसको हम हाइपर बोलते हैं। इंक्रीज हो जाना, हाइपर मतलब बढ़ जाना। तो कहीं भी है हाइपर है तो वो इंक्रीज ही होता है। तो increase in secretion and synthesis of thyroid hormone, मतलब इसमें क्या होगा, हाइपोथायरॉयडिज्म की में क्या है कि thyroid हार्मोन का सिक्रीशन और सिंथेसिस इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से क्या होती है, बॉडी फिजियोलॉजी पे अफेक्ट पड़ता है।
रोल देखें हम थायराइड hormones का क्या क्या रोल है, तो पहली बात तो हमारी बेस, बेसल मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करता है, आरबीसीज को फॉर्मेशन करवाता है, आरबीसीज का फॉर्मेशन करवाता है। अब मेटाबॉलिज्म किस किस का मेटाबॉलिज्म करवाता है, कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन्स का मेटाबॉलिज्म करवाता है। और मेंटेन करता है हमारे वाटर एंड इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को कि कब का पानी कम, वाटर कम है, कब इलेक्ट्रोलाइट, तो इन सबको मेंटेन करता है। अब हम इसकी पिक्चर देखें तो पिक्चर में ये क्या है कि ये देखो, ये एक, ये जो मैं बाउंड्री कर रही हूँ इसमें, ये हमारा थायराइड है, ये हमारा थायराइड है। अब इसमें ये वाला और ये वाले दो लोब हो गए, और ये जो कनेक्ट है, ये यहाँ पर से कनेक्ट जो है, मैंने बोला था शीट से कनेक्ट है, इसको बोलते हैं इस्थमस, इसको इस्थमस बोलते हैं। अब इसको थोड़ा सा और डायग्रामेटिक व्यू में देखें तो ये देखो थायराइड का और लेरिनेक्स के ऊपर है, लेरिनेक्स के ट्रैकिया है ये पूरा, और इसके ऊपर बंधा हुआ है, चिपक रखा है। तो ये देखो thyroid gland है, ये ट्रैकिया है। अब हम नेक्स्ट पढ़ रहे हैं, अब हम थायराइड पढ़ रहे हैं और पैराथायरॉयड ना पढ़े ऐसा कैसे हो सकता है। तो parathyroid gland क्या है, पैराथायरॉयड का जैसे अब हमने ये देख लिया था कि ये तो थायराइड हो गया, अब इसके अंदर ये जो है एक तरीके का स्ट्रक्चर पाया जाता है थायराइड में ही, जिसको हम बोलते हैं पैराथायरॉयड, इसको हम बोलते हैं parathyroid gland. अब ह्यूमंस की बात करें पर्टिकुलरली तो ह्यूमंस में जो है वो चार parathyroid gland प्रेजेंट होते हैं थायराइड के बैक साइड में। अब हम इस पिक्चर में देखो, अगर हम दूसरी साइड से देखें तो ये फ्रंट व्यू है, ये वाला जो है बैक बैक है, इसमें क्या होता है, यहाँ पर जो है वो ट्रैकिया रहता है, ट्रैकिया से अटैच रहता है यहाँ पर। तो ये बैक साइड हो गया इसका, है ना। तो ये थायर वो पैराथायरॉयड जो है वो कहाँ पर से है, back side of thyroid gland के उससे अटैच्ड है, ठीक है, ह्यूमन से। और इसका जो है वन पे हर एक लोब में, मैंने अभी बताया था कि थायराइड जो है इस तरीके से है, तो ये जो ये वाले हैं ये लोब है, ठीक है। तो एक लोब के अंदर एक पेयर पाया जाता है, एक लोब के अंदर एक पेयर पाया जा रहा है, तो दो लोब के अंदर कितने हो गए, दो पेयर हो गए, मतलब चार पैराथायरॉयड ग्लैंड्स पाए जाते हैं। ये एक तरीके का, ये क्या सिक्रीट करता है, एक पेप्टाइड हार्मोन सिक्रीट करता है जिसको हम बोलते हैं पीटीएच, जिसका नाम क्या है, पैराथायरॉयड हार्मोन। अब पैराथायरॉयड ग्लैंड है वो पैराथायरॉयड हार्मोन क्या, कौन सा हार्मोन रिलीज करता है, पैराथायरॉयड हार्मोन। अब इस पीटीएच का सिक्रीशन जो है वो क्या सर्कुलेट।
रेगुलेट करता है कैल्शियम आयंस को। मेनली इसका काम PARATHYROID का कैल्शियम आयंस को लेके ही है मेनली। तो PARATHYROID का जो सिक्रीशन है वो कैल्शियम आयंस को रेगुलेट करता है। PARATHYROID हार्मोन अगर इंक्रीजेज, PARATHYROID हार्मोन क्या इंक्रीज करता है कैल्शियम लेवल को ब्लड में, और ये बोन्स में भी एक्ट करता है जो कि बोन रीजॉर्प्शन करवाता है। अब कैल्शियम का रीअब्जॉर्प्शन, एक बार तो अब्जॉर्प्शन होना और रीअब्जॉर्प्शन मतलब दोबारा से अब्जॉर्प्शन होना कैल्शियम का, वो एक बार तो क्या करेगा, अ, उससे तो होएगा ही होएगा, अब्जॉर्प्शन तो होएगा ही। अब उसके बाद रीअब्जॉर्प्शन में कौन करवाता है कैल्शियम का, रीनल ट्यूब्यूल्स करता है। और ये क्या करता है, कैल्शियम का अब्जॉर्प्शन जो है एंड इंक्रीजेस करता है, इंक्रीज कर देता है कैल्शियम लेवल का अब्जॉर्प्शन किसमें, digest from the digested food से, जितना भी डाइजेस्ट हुआ है। अब PARATHYROID हार्मोन जो है हाइपर कैल्शियमिक है, हाइपर मैंने बताया था ज्यादा, मोर, मोर, ठीक है। तो पीटीएच जो है वो हाइपर कैल्शियमिक है, कैल्शियमिक में ज्यादा कैल्शियमिक हार्मोन है जो कि हमारा ब्लड में कैल्शियम लेवल को इंक्रीज रखता है। अलोंग विथ, अब मैंने बताया था वहाँ पर THYROID जो है कैल्सीटोनिन एक तरीके का, यहाँ पर देखें तो एक तरीके का कैल, वो रिलीज कर रहा था कैल्सीटोनिन, ये रहा, ये रहा ना कैल्स, ये थायरोकैल्सीटोनिन ये रिलीज कर, ये सिक्रीट होता है एक, ये कौन सिक्रीट करता है, THYROID हार्मोन। तो अब ऐसे ही ये भी इसके साथ मिलके, इसके साथ मिलके क्या है, इसके साथ मिलके क्या करता है, एक इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है जो कि कैल्शियम बैलेंस, हमारी बॉडी में कैल्शियम बैलेंस को, कैल्शियम का लेवल बैलेंस रखता है। थायरोकैल्सीटोनिन के साथ मिलके कौन मिलता है, PARATHYROID हार्मोन और थायरोकैल्सीटोनिन मिलके हमारे बॉडी के अंदर कैल्शियम लेवल को बैलेंस करके रखते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने THYROID और PARATHYROID पढ़ा। होपफुली आपको अच्छी लगे। हम जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।